Arsh news की सारी खबरें आप तक।
जगतपुरी थाने की टीम ने दो चोरों को किया गिरफ्तार, चार चोरी के मामले सुलझाए। डीसीपी आर सात्य सुंदरम ने शनिवार रात मीडिया को बताया कि जगतपुरी थाने में तैनात ASI Anoop, head constable Lokendra, head constable Jagpal, constable Lokendra और कांस्टेबल मोनू पेट्रोलिंग ड्यूटी पर थे। वह शाम साढ़े चार बजे करीब एमसीडी स्कूल चंद्रनगर चौक के पास वाहनों की चेकिंग कर रहे थे। उन्होंने एक मोटरसाइकिल पर एक व्यक्ति को देखा और उसे शक हुआ और उसको रोककर उससे मोटरसाइकिल के दस्तावेज मांगे, मगर दस्तावेज उस व्यक्ति ने नहीं दिखा पाया। जिसके बाद उसकी तलाशी ली तो उसके पास से एक चाकू बरामद किया और मोटरसाइकिल का नंबर चेक किया तो वह पटपरगंज औद्योगिक क्षेत्र से चोरी की गई थी। जिसके बाद आरोपी को गिरफ्तार कर लिया, जहां डीसीपी ने बताया कि आरोपी की पहचान गौरव उर्फ गब्बर उर्फ भिंडी उर्फ चरण सिंह पुत्र सूरजभान के रूप में हुई है, जो कि गीता कॉलोनी के सरोजनी पार्क का रहने वाला है, उम्र 30 साल है। इसके बाद प्राथमिक संख्या नंबर एक सौ चवालीस बटा बाईस धारा पच्चीस चौवन उनसठ आर्म्स एक्ट और 102 सीआरपीसी के तहत मामला दर्ज किया, जहां आरोपी से गहन पूछताछ की, जिसमें उसने खुलासा किया कि अपने साथी अनिल कुमार उर्फ गोलू के साथ मिलकर वो चोरी की वारदात करता था। जहां पुलिस ने आरोपी जो दूसरा है अनिल कुमार उर्फ गोलू को गिरफ्तार कर लिया। जहां उन दोनों से पूछताछ की तो उन दोनों से एलईडी बरामद की गई। जहां डीसीपी ने बताया कि इनके पास से एक मोटरसाइकिल जो चोरी की पाई गई है, तीन एलसीडी इनसे बरामद की हैं और एक बटन वाला चाकू बरामद किया है। इनको गिरफ्तार करने पर चार चोरी के मामले सुलझाए हैं। आरोपी की पहचान पहला गौरव उर्फ गब्बर उर्फ भिंडी उर्फ चरण सिंह पुत्र सूरजभान निवासी सरोजनी पार्क गीता कॉलोनी का रहने वाला है, उम्र 30 साल है। दूसरा अनिल कुमार उर्फ गोलू पुत्र नवल किशोर जो चौपाल ग्राम घोंडली कृष्णानगर का रहने वाला है, इसकी उम्र अड़तीस वर्ष है। इस पर पहले भी पांच मामले शामिल हैं। पुलिस इन दोनों से पूछताछ कर रही है।